नमस्ते दर्शकू एक बाए फिर से सु आ गया थे आपका एडिकेट ट्रावन यूट्यूब चानल पे आज की डेली ट्रावल सीरीज में हम चलेंगे मिर्जा गालिप की हवेली देखतें मिर्जा गालिप की हवेली एक ऐसी जगह है जो उर्दु शायरी के महारती मिर्जा गालिप की यादों को जिन्दा रखती है गालिप की हवेली में प्रवेश करते ही आपको ऐसा महसूस होता है जैसे आप 19th सेंचुरी में लौट आए हों इस जगे की हर एक दिवार, हर एक कोना गालिप के जीवन और उनके समय के कहानिया सुनाता है वो आए घर हमारे खुदा की कुदरत है और आज हम इस हवेली का तूर करेंगे और आपको मशूर मिर्जा गालिप के बारे में बताएंगे गालिप का जन 27 दिसंबर 1797 को आगरा में हुआ था इनका असली नाम मिर्जा असदुल्ला बेग खान था और इन्होंने बाद में अपना पैन नेम गालिप रखा गालिप की जिन्दगी का अधिकांश हिस्टा दिल्ली में बीता इस हवेली में आने से पहले गालिप ने अपनी पहली गजल सिर्फ 11 सार के उम्र में लिखी थी अगर आपको ये हवेली देखनी है तो आपको सबसे पहले टिकट लेनी होंगी और इन पिकट का प्राइज काफे कम रखा गया है उनकी गजले और शायरी ने ना सिर्फ उन्हें अपने टाइम पर शोहरत दी बल्कि आने वाली पीडियों को भी एक मार्ग दिखाया ये हवेली जो उनका घर थी उनकी जिन्दगी और उनकी शायरी का एक एहम हिस्सा है मिर्जा गालिप पार्थी और उर्दू भाषाओं के एक प्रसिद कवीते पुराने दिल्ले के चांदनी चौक के हलचल भरी सडकों के बीच छुपी है मिर्जा गालिप के हवेली मिर्जा गालिप की हवेली पुराने दिल्ले के बल्ली मारान में कासिम जान गली में स्थित है यह हवेली गालिब को एक हकीम ने उपहार के तौर पे भेट की थी इस हवेली में गालिब ने 1860 से 1879 तक अपने जीवन का अंतिम समय बिताया यह हवेली दो मंजिला हुआ करती थी इस हवेली में गालिब से जुड़ी कई चीजों और उनके रचनाओं को रखा गया है दिल को चाहिए कि फिर से उड़ने की तैयारी कर ले अभी तो सफर का पहला पड़ाव है हवेली का महौल, लाइटिंग, डेकोरेशन, क्ले मॉडल्स और परदों की मदद से गालिब के समय जैसा बनाया गया है मिर्जा कालिब के जीवन की जहलक पेश करते हुए यहां उनकी पसंदीदा पोशाक, लंबा कुर्ता और लंबी कराकुल फोपी प्रदर्शित की गई है हवेली की दिवारों पर आपको गालिब द्वारा लिखी गई शायरी फ्रेम की हुई दिखेगी यहां हवेली आर्केलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया द्वारा संजक्षित एक हेरिटेज साइथ है इटो और पिलर से बनी यहां हवेली मुगल आर्किटेक्चर का एक बहतरी नमूना है दिल्ली सरकार ने इस हवेली को मेमोरियल म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया है दिवारों पे टंगी तस्वीरों में आप गालिप का आगरा का घर, उनकी पतनी का घर और पुरानी दिल्ली की जिस स्कूल में वो पढ़ाते थे उसे देखेंगे दिवारों पे आप गालिप द्वारा लिखे गए खतों को भी देखेंगे शायरी का हिंदी और इंग्लिप ट्रांसलेशन भी आप यहां पढ़ सकते हैं गालिप शत्रंज और चौसर भी खेला करते थे अपने ट्रावल एक्सपिरियंसेज को हैसल फिरी बनाने के लिए यूज करिए एड़ुएट ट्रावल एप इस एप से आप अपने आसपास ट्रेवल पार्टनर सून सकते हैं और अपने ट्रावल एक्सपिरियंसेज को लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं तो आज ही डाउनलोड करें एड़ुएट ट्रावल एप लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हवेली के अंदर आप गालिब की शाइरी की सई फेमस किताबे भी देख सकते हैं गालिब अपनी शाइरी कठिन पार्सी भाषा में लिखते थे जो आम लोगों को समझने में मुश्किल होती थी पर उनकी उर्दों में लिखी गई गजलों को लोगों ने बहुत सराहा इसके साथ ही मिर्जा गालिब एक अच्छे खत लेखक भी थे और वहे इन खतों को सरल उर्दों में लिखते थे खेरात में मिली खुशी मुझे अच्छी नहीं लगती गालिब मैं अपने दुखों में रहता हूँ नवाबों की तरह गालिब का जीवन हमीशा कष्ट, पीड़ा और दुख से भरा रहा इसलिए उनकी शायरी में दुख जलगता है जब गालिब पाँच वर्ष की उम्र के थे, तब उनके पिता की मृत्यू एक युद्ध में हो गई थी इसके बाद गालिब की देखभाल उनके चाचा जीने की, लेकिन जब वे नौ वर्ष के थे, तब उनके चाचा की भी मृत्यू हो गई इसके बाद गालिब अपने नानानी के साथ रहने लगे इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया वरना हम भी आदमी से काम के 13 साल की उमर में उनकी शादी उम्राव बेगम से हुई इस विवा से 7 बच्चे पैदा हुए लेकिन उनमें से सभी की बच्चपन में ही मृत्यों हो गई इसके बाद गालिब ने अपनी पतनी के भतीजे को गोध लिया लेकिन उसकी मृत्यों भी कम उमर में हो गई शादी के बाद 1812 में वे साई रूप से दिल्ली आ गए गालिब की आर्थी खालत भी संगर्ष पून रही उन्होंने कभी नियमित नौकरी नहीं की और राजा महराजाओं की सरपरस्ती पर ही निर्भर रहे पर इतने संगर्ष और दुख से भरे जीवन के बावजूद भी गालिब ने लिखना जारी रखा हम न बदलेंगे बक्त के रखतार के साथ जब भी मिलेंगे अंदाज पुराना होगा गालिब इतने मुश्किलों भरे जीवन के बावजूद भी गर्म जोशी से भरे सहानो भूती रखने वाले एक विनम्र और उदार व्यक्ती थे जो कहे सच्चे मन से अपना दोस एक ऐसा दोस चाहिए हमें तो ना जमीन, ना सितारे, ना चान, ना रात चाहिए गालिब के मित्रों की एक बड़ी मंडली थी जिनकी मित्रता उन्हें बहुत प्रिय थी गालिब ने उर्दू से जादा फार्सी में लिखा और वह चाते थे कि उनको उनकी फार्सी कृत्यों के लिए जाना जाए गालिब का मतलब होता है विजेता गालिब ने अपनी रचनाएं तीन रूपों में लिखी जो की हैं गजल, मस्नवी और कसीदा अगर आप मिर्दा गालिब की हवेली देखने आना चाते हैं तो आप यहां बाय मेट्रो पहुँ सकते हैं नियर्स्ट मेट्रो स्टेशन, चादनी चौक या चावडी बाजार है हम आशा करते हैं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएं